Hello friends, welcome to the channel Homeo Gardening. आज हम बात करेंगे धान में लगने वाले brown plant hopper, जिसे कि BPH भी बोलते हैं, तेला मच्छर भी बोलते हैं या फिर काला या भूरा तेला भी बोलते हैं। माहू, काला या भूरा तेला, जिसे कि इंग्लिश में brown plant hopper भी बोलते हैं। नीला कार्पा इसका जो होता है साइंटिफिक नेम होता है। ये मेजरली जो है धान की फसल में, पैडी में, चावल की फसल में अटैक करता है। छाँव प्रेफर करता है। जैसे धान की फसल में हम सब लोग जानते हैं कि धान की फसल खड़े पानी में होती है, तो उस खड़े पानी में जो पानी से थोड़ा सा ऊपर स्टेम के ऊपर ये अटैक करता है, अपने अंडे देता है। ये जो है अंडे इसके ऑरेंज या ब्रॉन्ज कलर के भी हो सकते हैं और बाद में जब ये एडल्ट फॉर्म में आता है तो ब्राउन कलर का हो जाता है। बेसिकली ये सैप सकिंग इंसेक्ट है। सैप सकिंग मतलब रस चूसने वाला मच्छर है और ये क्या करता है, नीचे से धान की जो स्टेम होती है उसका सारा रस चूसना शुरू कर देता है और धीरे धीरे सारी जो धान की फसल है वो पहले पीले उसके पत्ते होने शुरू हो जाते हैं और फिर सूख के ब्राउन कलर के होने शुरू हो जाते हैं। इसकी पहचान ये रहती है कि ये मोस्टली छाँव वाली फसल में होता है। बत्तीस डिग्री से जब टेम्परेचर कम होता है तब जो ये मच्छर है ये Rice की फसल में, धान की फसल में पनपता है। बहुत जल्दी से ये मल्टीप्लाई होता है और गुच्छों में या झुंड में जो है इसकी पॉपुलेशन देखने को मिलती है। जैसे ऊपर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये जो चावल की स्टेम होती है उसका सारा रस चूस के उसे पीला कर देता है और धीरे धीरे सारी जो धान है वो सूख के ख़राब हो जाती है। और अगर आप खेत में इसकी पहचान देखेंगे तो आपको खेत में एक गोल आकार में सर्कुलर पैच दिखाई देगा। तो ये इसके जो भूरा तेला या काला तेला या जिसे हम माहू मच्छर बोलते हैं, तेला मच्छर बोलते हैं, उसकी पहचान होती है। अब हम बात करेंगे इसकी होम्योपैथिक मैनेजमेंट के बारे में। होम्योपैथिक मैनेजमेंट में ऊपर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कॉक्सिनेला सेप्टे मेडिसिन यूज़ होती है। अगर ये आपको थर्टी या सिक्स पोटेंसी में मिले तो अच्छी बात है, नहीं तो आप टू हंड्रेड पोटेंसी में लेंगे। और वैसे ही इसकी दो ड्रॉप्स एक लीटर पानी में या ढाई सौ एम एल जो दवाई है वो पाँच सौ लीटर पानी में आप मिक्स करेंगे और इसका आपने स्प्रे करना है। जहाँ जहाँ पे ये मच्छर आपको दिखाई देता है या मच्छर के अंडे दिखाई देते हैं उसके ऊपर आपने इसका स्प्रे करना है। ये स्प्रे सिर्फ आपको एक ही बार करना है और उसके बाद आपको एप्लीकेशन जो है वो रिपीट नहीं करनी, वेट करना है हफ्ते दस दिन।
दूसरी मेडिसिन जो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको कॉक्सीनेला सेप्टे मेडिसिन नहीं मिलती तो दूसरी मेडिसिन आप इसमें कैंथेरिस सिक्स पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं। और कैंथेरिस जो है स्पेनिश फ्लाई से बनती है, कॉक्सीनेला जो है वो लेडी बर्ड या लेडी बीटल से बनती है। तीसरी मेडिसिन है कैम्फर। कैम्फर भी आपको सिक्स सी पावर में यूज़ करनी है। तो इन तीनों में से आपको एक ही मेडिसिन जो इजीली अवेलेबल हो वो आप यूज़ कर सकते हैं। तीनों एक साथ आपको यूज़ नहीं करनी। अगर आपको सिक्स पोटेंसी नहीं मिलती तो आप थर्टी पोटेंसी में यूज़ करें। इन तीनों में से जो भी मेडिसिन एक आप यूज़ करेंगे उसका आपको स्प्रे की तरह ही यूज़ करना है। वैसे ही 200 मिलीलीटर मेडिसिन 400 लीटर पानी में या दो ड्रॉप्स एक लीटर पानी में मिक्स करके आपने इसका स्प्रे मिक्सचर बनाना है। और जहाँ पर भी आपको जो है तेला मच्छर दिखे उस पर या उसके अंडे दिखें उस पर आपको एक ही बार स्प्रे करना है। उसके बाद आपको दोबारा जो है इसका स्प्रे रिपीट नहीं करना। दस दिन तक कम से कम आपको वेट करनी है। ये तीनों मेडिसिन्स जो मैंने आपको बताई हैं, कॉक्सीनेला जो है वो लेडी बीटल से बनती है, लेडी बग से बनती है, जो कैंथेरिस है वो स्पेनिश फ्लाई से बनती है। ये दोनों ही जो हैं नेचुरल प्रीडेटर्स होते हैं एफिड्स वगैरह के या और जो थ्रिप्स इंसेक्ट्स, वाइट फ्लाई या फ्रूट फ्लाई में नेचुरल प्रीडेटर्स होते हैं, तो ये उनको भी कंट्रोल करने में हेल्प करेंगे साथ ही साथ। और जो कैम्फर मेडिसिन मैंने आपको इसमें बताई है वो जो पूजा में हम कपूर यूज़ करते हैं उस कपूर से बनाई जाती है। तो कपूर की हमें प्रॉपर्टीज़ पता ही है कि सब तरह के कीड़े मकोड़े उससे दूर भागते हैं। तो ये तीनों ही मेडिसिन जो हैं वो इक्वली इफ़ेक्टिव हैं। आपको जो इजीली अवेलेबल हो जाए वो आप यूज़ करिए, लेकिन ये ध्यान रखिए कि तीनों मेडिसिन्स आपको एक साथ नहीं यूज़ करनी है। तीनों में से जो मेडिसिन आपके पास हो वो एक मेडिसिन आप यूज़ करिए। अगर सिक्स पोटेंसी नहीं मिलती तो थर्टी यूज़ करिए। आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching. Video अपने और फार्मर और गार्डनर फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और अपना फीडबैक मुझे जो है ज़रूर शेयर कीजिए। कमेंट में कोई क्वेरी हो तो कमेंट करके पूछें। Thanks for watching.